नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में वीवो Y75 vs Realme 9 Pro Plus 5G का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं, इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो, Y75 में 6.33 इंच जबकी 9 Pro Plus 5G में 6.31 इंच की लेंथ मिलती है जोकी 75 से कम है Width की बात करें तो Y 75 में 2.92 इंच जबकी 9 Pro Plus 5G में 2.89 इंच की Width मिलती है जोकि 75 से कम है बात करें थिकनेस की तो Y 75 में 0.29 इंच जबकी 9 Pro Plus 5G में 0.31 इंच की थिकनेस मिलती है जोकि 75 से ज्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो Y75 में 172 ग्राम्स जबकि 9 Pro Plus 5G में 182 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की 75 से ज्यादा है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Y75 में AMOLED जबकि 9 Pro Plus 5G में Super AMOLED की डिस्प्ले मिलती है असपेक्ट रेश्यो दोनों फोन में सेम ही, 20 रेश्यो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो Y75 में 6.44 इन्चर्ज जबकि 9 Pro Plus 5G में 6.4 इन्चर्ज मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन दोनों फोन में सेम ही 1080 by 2400 मिलता है स्क्रीन टू बोडी रेशियो Y75 में 83.92 प्रतिशत जबकि 9 Pro प्लस 5G में 84.21 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो Y75 में 409 प्रतिश जबकि 9 Pro प्लस 5G में 411 प्रतिश प्रतिश मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्ज यानि विशेशताएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्ज कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो 75 में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera और आखिर में Macro Camera देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो Y75 में 7 तिफरेंट टाइप के फीचर्ज मिल जाते है अब बात करें फ्रंट कैमरा यानि की सेलफी कैमरा की तो Y75 में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की 3 different features मिलते है और 9 Pro Plus 5G में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें 6 different features मिलते है अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते है hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करें तो Y75 में Mali-G57MC2 जबकी 9 Pro Plus 5G में Mali-G68MC4 मिलता है चिपसेट की बात करें तो Y75 में MediaTek Helio G96 और 9 Pro Plus 5G में MediaTek Dimensity 920MT6877T मिलता है बात करें RAM की तो Y75 में 8GB की RAM मिलती है जबकी 9 Pro Plus 5G में 3 Variant देखने को मिलता है जिसमें 6GB, 8GB, 8GB RAM मिल जाती है बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते हैं वो Y75 में 128GB की Storage मिलती है जबकी 9 Pro Plus 5G में 3 Variant देखने को मिलता है जिसमें 128GB, 128GB, 256GB Storage मिल जाती है Expandable Memory की बात करें तो Y75 में Up To 1TB जबकी 9 Pro Plus 5G में नहीं है Operating System दोनों फोन में Android V12 देखने को मिलती है Battery Y75 में 4050MH जबकी 9 Pro Plus 5G में 4500MH देखने को मिलती है अई अब Main Feature को देखते है Colors की बात करें तो Y75 में 2 Colors जबकी 9 Pro Plus 5G में 3 Colors option मिलते है सब Information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Y75 में एक ही Variant देखने को मिलता है जोकि 8GB RAM 128GB Storage के साथ 20,990 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें 9 Pro Plus 5G की तो उसमें 3 Variant देखने को मिलते है जोकि 6GB RAM 128GB Storage के साथ 24,990 रूपीज 8GB RAM 128GB Storage के साथ 26,990 रूपीज 8GB RAM 256GB Storage के साथ 28,990 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं Prans and Cons यानि की फायदे और नुकसान की तो Vivo Y75 में 8,5 और 6 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Realme 9 Pro Plus 5G की तो उसमें 7,5 और 5 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो डिस्प्ले में 9 Pro Plus 5G आगे है Main Camera में दोनों फोन सेम ही है Front Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में 9 Pro Plus 5G आगे है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते है पहले Competitor Phone की बात करें तो उसमें Realme 9 Pro 5G है, दुसरा Realme Naso 55G है, तीसरा Vivo Y21T है और Last Competitor Phone की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy M33 5G है और ये सारे फोन की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना